Hello everyone, my name is Nadeem and you are watching my YouTube channel Academia. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपना next chapter, chapter number seven, markets around us. तो इस वाले चैप्टर के अंदर हम मार्केट्स के अंदर जानेंगे कि मार्केट्स कौन-कौन से प्रकार की होती हैं और कौन-कौन से उसके फॉर्म्स होते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें वीकली मार्केट्स होती हैं कुछ, ठीक है, कुछ शॉप्स ऐसी होती है जो हमारे आसपास होती है घर के, कुछ शॉपिंग मॉल्स होते हैं, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। तो हर तरीके की जो मार्केट्स होती है उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, और इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो ये हमारा सेकंड लास्ट चैप्टर है Markets Around Us. इसके बाद हमारा एक चैप्टर रह जाएगा a shirt in the market, और ये दोनों चैप्टर आपस में कनेक्ट हैं। ठीक है, तो वो हम बाद में इस चैप्टर के लास्ट में बताऊंगा कि किस तरीके से ये कनेक्ट है। तो अभी इस वाली वीडियो में हम इसका इंट्रोडक्शन पार्ट देखेंगे कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो इंट्रोडक्शन में अगर हम बात करें तो एक तो हम वीकली मार्केट्स के बारे में पढ़ेंगे कि भाई जो हफ्ते में एक बार जो मार्केट्स लगती हैं आपके किसी एक स्पेसिफिक एरिया में घर के पास। जैसे हम वेजिटेबल्स की बात करें, आप वेजिटेबल्स हफ्ते में एक बार लाते हैं और वो वेजिटेबल पूरे हफ्ते चलती है, तो, तो वो जो वीकली मार्केट होती है वहां से आप वेजिटेबल्स को परचेज करते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें शॉप्स इन द नेबरहुड, अब आपके जो नेबरहुड में कुछ शॉप्स होती हैं जहां पर आप अलग-अलग तरीके की चीज़ें खरीदते हैं, जैसे पेन खरीदते हैं, पेंसिल खरीदते हैं, बहुत सारी शॉप्स ऐसी होती है जहां से आप दूध की थैलियाँ खरीदते हैं। ठीक है, तो अलग-अलग तरीके की शॉप्स होती है जहां पर आप समोसे वगैरह खरीदते हैं और वो एक तरीके से ये परमानेंट शॉप कहलाई जाती है। लेकिन जो वीकली मार्केट्स होती है, जो रोड साइड एरिया पे लगती है, वो जो है वीकली मार्केट जो है परमानेंट नहीं होती, वो जो हफ्ते में एक बार लगती है और फिर अपने जो प्लेस है उसको चेंज कर लेती है। और क्या होती है, और होते हैं शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, मॉल्स होते हैं। मॉल्स आपने देखे होंगे काफ़ी बड़े-बड़े, जहाँ पर आप जो फिल्म वगैरह भी देखने जाते हैं सिनेमा हॉल्स में, तो वहाँ पर जो मॉल है उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर हम ये देखेंगे कि चैन ऑफ मार्केट्स, ये जो मार्केट्स होती है तो मार्केट में जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस हुआ है वहां से लेकर जो कस्टमर तक वो कौन-कौन ऐसे लोग हैं जो उस प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाते हैं। ठीक है, अगर हम प्रोड्यूसर की बात करें, ट्रेडर्स की बात करें, होलसेलर्स की बात करें, रिटेलर्स की बात करें, तो वो सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो हम चेन ऑफ मार्केट्स में पढ़ेंगे। फिर हम ये देखेंगे कि जो मार्केट होती है वो हमारे आसपास होती है और हर जगह होती है मार्केट्स। ऐसा बहुत से बहुत सी मार्केट्स ऐसी होती हैं जिसको आप जो है ईजिली उसको पहचान लेते हैं। जैसे आपके आसपास जो है शॉप्स होती हैं जहाँ पे ग्रोसरी का आपको सामान मिलता है, लेकिन बहुत सारी जो मार्केट्स होती है वो इस तरीके की होती है कि स्पेसिफिक चीज़ के लिए होती है। जैसे मोटरसाइकिल के इंजन भी मिलते हैं मार्केट के अंदर, लेकिन आपका डायरेक्टली वहाँ पर कुछ कनेक्शन नहीं होता कि आप इंजन खरीद कर लाओगे बाइक का, तो ऐसी भी मार्केट होती है। लेकिन ठीक है, तो बहुत सारी मार्केट ऐसी होती है जिसको आप इजीली देख सकते हैं और बहुत सारी मार्केट्स ऐसी होती है जहाँ जिनको आप रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते। फिर हम देखेंगे कि मार्केट के अंदर जितने भी प्लेयर्स मैंने बताए थे, प्रोड्यूसर होते हैं, ठीक है, ट्रेडर्स होते हैं, होलसेलर्स होते हैं, और जो रिटेलर होते हैं जो आप जिससे आप खरीद कर लाते हैं, यानी कि जो लास्ट पॉइंट पर आपको चीज़ें प्रोवाइड कराता है। जैसे आप बिस्किट खरीद के लाए पाँच रुपये का, तो आप जो है परचून की दुकान पर जाएंगे या फिर ग्रोसरी किसी सुविधा में जाएंगे, तो वहाँ पर उसको बोलेंगे रिटेलर, जो कि कस्टमर से डायरेक्ट लिंक में होता है। तो उसमें देखेंगे कि जो मार्केट में हर तरीके के जो आदमी है वो इक्वालिटी है उनके पास या नहीं है। यानी कि अगर हम मॉल मॉल से कंपेयर करें शॉप्स को, शॉप्स को कंपेयर करें वीकली मार्केट्स को, तो वहाँ पर देखेंगे कि इक्वालिटी है या फिर इनइक्वालिटी है। तो इस वाली वीडियो में हम सिर्फ इंट्रोडक्शन देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो से हम वीकली मार्केट के बारे में देखेंगे। लेकिन तो अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें, so we go to markets. अब हर इंसान जो मार्केट के अंदर जाता है, कोई कपड़े खरीदने के लिए जाता है, कोई ब्रेड खरीदने के लिए जाता है, कोई वेजिटेबल खरीदने के लिए जाता है, तो अलग-अलग तरीके की जो चीज़ें होती है वो बाय करने के लिए जाता है। जैसे आप भी हैं, आप ये वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है शाम को आप मार्केट में जाएं कुछ खरीदने, ठीक है। आप मोबाइल में जो है ये वीडियो लेक्चर देख रहे हैं या फिर लैपटॉप में ये वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, तो आप ये जो मोबाइल है, ये जो लैपटॉप है, ये भी मार्केट से लाए हैं, ठीक है। तो मार्केट्स में और क्या-क्या मिलता है, वेजिटेबल्स मिलती हैं, सोप मिलती है सुबह नहाने के लिए, ठीक है, टूथपेस्ट मिलते हैं, ब्रश वगैरह जो होते हैं, ठीक है, मसाला मिलता है, ब्रेड मिलता है, राइस मिलती है, दाल मिलती है, क्लोथ्स मिलते हैं, ठीक है, नोट्स बुक, बिस्किट, ये सारी की सारी जो चीज़ें होती है ये कहाँ पर मिलती है, ये मार्केट्स में अवेलेबल होती है और मार्केट में जाकर हम पैसे देकर पैसे देकर इन चीज़ों को खरीदते हैं। तो आपको समझ में आया कि मार्केट की कितनी ज़्यादा वैल्यू होती है हमारे पास। So if we make a list of goods, जैसे अगर हम इन सब चीज़ों की बात करें तो इसमें से ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जिसको आप ना खरीदते हो। आप वेजिटेबल्स भी खरीदते हैं, सोप भी खरीदते हैं, टूथपेस्ट भी खरीदते हैं, मसाला भी खरीदते हैं, ब्रेड भी खरीदते हैं, राइस भी खरीदते हैं, दाल भी खरीदते हैं, क्लोथ्स भी खरीदते हैं, नोटबुक्स भी खरीदते हैं, बिस्किट्स भी खरीदते हैं, और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा है, एक्सेट्रा है, और, और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो आप खरीदते हैं, यहाँ पर नहीं लिखी गई है। तो अगर आप लिस्ट लेकर बैठोगे, लिस्ट बनाने के लिए बैठोगे, तो वो, वो लिस्ट बहुत, बहुत ही ज़्यादा लंबी बनकर आएगी, ठीक है। जो भी चीज़ आप खरीदते हैं दिन में, वीक में या फिर मंथ में, ठीक है। So there are many kinds of markets. अब यहाँ पर बताया गया कि ये जितनी भी चीज़ें हमने यहाँ पर नाम लिया जो हम खरीदते हैं, तो ये अलग-अलग तरीके की मार्केट में मिलती है। ऐसे नहीं है कि हर एक जगह पर सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो अलग-अलग तरीके की मार्केट्स होती हैं जहाँ पर अलग-अलग तरह की जो है चीज़ें, गुड्स मिलती हैं और सर्विसेज भी मिलती हैं, गुड्स एंड सर्विसेज, ठीक है। तो अलग-अलग तरीके की जो है वस्तु वहां पर मिलती है। जैसे अगर हम बात करें, we may visit for our everyday need. अब एवरीडे नीड में कौन-कौन सी चीज़ें होती है, जैसे हम फ्रूट्स वगैरह लाते हैं, मिल्क लाते हैं, ठीक है, वेजिटेबल्स लाते हैं, क्योंकि ये सारी की सारी वो चीज़ें हैं जो हर, हर रोज़ काम आती है। खाना रोज़ खाते हैं, दूध रोज़ पीते हैं, तो ऐसी भी कुछ मार्केट्स होती है जो रेगुलर जो चीज़ें होती हैं जो डेली बेसिस पर काम आती है वो बेचती हैं। जैसे अगर हम बात करें शॉप्स, होकर्स का जो स्टॉल्स होते हैं हमारे नेबरहुड एरिया में, ठीक है, वीकली मार्केट्स होती हैं, लार्ज शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, ठीक है, और इवन मॉल की भी अगर हम बात करें तो ये यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर क्या है, ये फ्रूट्स हैं। तो यहाँ पर इस तरीके की जो मार्केट होती है ये रेगुलर बेसिस पे हमारे काम आती है। तो अगर हम इस चैप्टर की बात करें तो इस चैप्टर में हम ये जो जितनी भी मार्केट्स मैंने बताई हैं आपको, वीकली मार्केट्स, ठीक है, शॉप वगैरह, मॉल, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, इनके बारे में अच्छे तरीके से डिटेल में पढ़ेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो एक, एक जो प्रोडक्ट होता है जो आप परचेज करते हो किसी दुकान पर जाकर, किसी मॉल में जाकर, तो उस मॉल में, उस दुकान में वो चीज़ें कैसे आई हैं। यानी कि मान लो ये एक शॉप है, इस शॉप से आपने बिस्किट खरीदा, तो ये जो बिस्किट यहाँ पर है ऐसे तो है नहीं उन्होंने खुद वहाँ पर प्रोड्यूस कर लिया, खुद वहाँ पर पैकिंग कर लिया शॉप ने, उसकी जो जर्नी रही है बिस्कुट की, वो जर्नी क्या रही है उस चीज़ को भी हम इस वाले चैप्टर में देखेंगे, चैन ऑफ मार्केट्स में, ठीक है। So we look at some of these markets and try to understand how the goods that are sold reach there, ठीक है। यानी कि जो बायर आपने जो प्रोडक्ट खरीदा है, जो दूध की थैली आपने खरीदी है, वो किस तरीके से उस शॉप पर पहुंची है। हु आर दीज बायर्स, ये जो बायर्स हैं ये कौन है, हु आर दीज सेलर्स, ये सेलर्स कौन है, और उनकी जो प्रॉब्लम्स होती है वो क्या होती है। यानी कि यहाँ पर ट्रेडर की बात की गई है, ट्रेडर्स जो हैं ये चीज़ें परचेज करते हैं बल्क में और जो है उसको आगे बेचते हैं। तो जो ट्रेडर्स होते हैं इनको क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जो रिटेलर्स होते हैं उनको क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, कस्टमर को, प्रोड्यूसर को, इन सबको क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, वो हम ये सारी चीज़ें भी समझेंगे। आई होप कि आपको ये वाला टॉपिक समझ में आया है। इस पूरे के पूरे चैप्टर में हम सिर्फ मार्केट के बारे में जानेंगे और आप जो है इस चैप्टर से बहुत ही ज़्यादा, अ, इन्फॉर्म्ड भी हैं, क्योंकि आप जो है डेली बेसिस पर कुछ ना कुछ चीज़ें खरीदते भी रहते हैं, बस उसको हम सिंप्लीफाइड कर देंगे। तो आई होप कि आपको ये वाला जो वीडियो है वो पसंद आया है। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for being here. Have a good day ahead. Bye bye.